हेलो एवरीवन, मैं हूं कार्तिकेय और आज हम लोग अपने चैप्टर Geography का chapter one resources resources and development का lecture नंबर टू देखेंगे। सो, पिछले वीडियो में हमने देखा था कि resources क्या होते हैं, उसके resources कितने प्रकार के होते हैं। सो, इस वीडियो में हम लोग क्या देखने वाले हैं। सो, इस वीडियो में हम लोग देखेंगे हमारा टेबल ऑफ कंटेंट है development and conservation of resource and second land resource and land utilization. So चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम लोग देखते हैं Development ऑफ रिसोर्स क्या होता है। सो Development ऑफ रिसोर्स क्या आता है कि रिसोर्स का डेवलप होना। पर हमें पता है कि जो रिसोर्स हमारा है वो एक लिमिट मात्रा में है हमारे पास और उसे हम लोग हम लोगों को बहुत ही सोच समझ कर यूज़ करना है। लेकिन यहाँ पे दिया है कि Development रिसोर्स, इसे देखिए रिसोर्स का Development क्यों नहीं हो रहा है। जैसे कि ये हमारा रिसोर्स है, रिसोर्स का इस समय ज़्यादातर अब लोग एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है रिसोर्स का लोगों के द्वारा। और एक्सप्लॉयटेशन कैसे हो रहा है, जैसे कि यहाँ पे इनकी पॉपुलेशन बढ़ रही है, पॉपुलेशन बढ़ेगा तो डिमांड बढ़ेगा, डिमांड बढ़ेगा तो उसका यूसेज भी बढ़ेगा, जब उसका यूसेज बढ़ेगा तो वो एक्सप्लॉइट भी होगा। सो इस तरह से हमारा जो Development है उसका इस समय ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, वो उसमें Development ज़्यादा नहीं हो रहा है। सो, इसका प्रॉब्लम क्या है, जो Development नहीं हो रहा है तो उससे प्रॉब्लम क्या होती है हमें। सो फर्स्ट प्रॉब्लम है डिप्लीशन ऑफ रिसोर्स, यानी जो हमारा रिसोर्स है उसका डिप्लीट होना, यानी वो बहुत कम होता जा रहा है, रिसोर्स हमेशा कम होता जा रहा है इस समय। और सेकंड पे है एक्यूमुलेशन ऑफ रिसोर्स, यानी जो जैसे कि नागपुर में कोयला है, कोयला है तो वहाँ पे सारा जितना कोयला है वो केवल नागपुर एरिया में पाया जा रहा है, तो वहाँ पे कोयला ज़्यादा है, नागपुर में कोयला ज़्यादा है तो वो एक्यूमुलेट हो रहा है। नागपुर के जो वहाँ के एरिया के लोग हैं वो उनके पास ज़्यादा एक्यूमुलेशन है, किसका, कोयले का। और थर्ड है इनडिस्क्रिमिनेशन यूज ऑफ रिसोर्स, यानी जो रिसोर्स है उसका इनडिस्क्रिमिनेट करना, यानी उसको अच्छे से यूज़ नहीं करना, सही तरीके से यूज़ नहीं करना। और इन्हीं सभी चीज़ों को लेकर जो इसका सलूशन आया, जो इस प्रॉब्लम का सलूशन आया वो आया इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्स, यानी जो भी रिसोर्स है उसे इक्विटेबल यानी इक्वली पार्ट में डिवाइड करना या बांट देना। सो नेक्स्ट है नेक्स्ट में इसके पहले देखते हैं रियो डी जेनेरियो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है Rio de Janeiro. So Rio de Janeiro कब हुआ था? ये हुआ था 1992 में। ये कहाँ पे हुआ था? ये हुआ था ब्राज़ील में। ब्राज़ील में क्या हुआ था कि सौ देशों से वहाँ के हेड आए थे, जैसे कि प्राइम मिनिस्टर हो गए, प्रेसिडेंट हो गए। सो वहाँ के आए थे सौ देशों से वहाँ के हेड आए थे। और ये कहाँ पे आए थे? ये ब्राज़ील में आए थे। ब्राज़ील में इन, इन लोगों ने क्या, इन लोगों ने मीटिंग मीटिंग रखा। उस मीटिंग का एक और नाम है अर्थ समिट। अर्थ समिट उस मीटिंग का नाम है। और क्या हुआ था कि वहाँ पे ये लोग जितने भी लोग इकट्ठा हुए थे, चाय पानी के लिए नहीं हुए थे, वो इसलिए इकट्ठा हुए थे कि वो इन्वायरमेंटल इश्यूज़ के ऊपर बात कर सकें, यानी इन्वायरमेंट को कैसे प्रोटेक्ट किया जाए उसके ऊपर बात कर सकें। नेक्स्ट है ग्लोबल वार्मिंग। ग्लोबल वार्मिंग यानी जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड है, मोनो कार्बन मोनोऑक्साइड है, हमारे इन्वायरमेंट को कैसे हार्मफुल कर रहा है, हानि हानि पहुंचा रहा है, उसको बचाने के लिए ये लोग बात कर सके। और नेक्स्ट है क्लाइमेट चेंज, यानी जब इन्वायर जब पर्यावरण जो हमारा इन्वायरमेंट है वो जब डर्टी गंदा होगा तो जो हमारा क्लाइमेट है ऑब्वियसली वो ज़रूर चेंज होगा। सो ये सभी लोग आए थे, तो इसका सलूशन क्या निकला, सो उसका आउटकम क्या निकला? आउटकम दो निकला। सो फर्स्ट है ग्लोबल फॉरेस्ट प्रिंसिपल आया और सेकंड आया एजेंडा 21। सो जो ग्लोबल फॉरेस्ट प्रिंसिपल आया, इसमें ये था कि जो हमारा फॉरेस्ट है उसे फॉरेस्ट को इस समय तो लोग ए, मतलब घर बनाने के लिए, हॉस्पिटल बनाने के लिए उसको फॉरेस्ट को काटते जा रहे हैं और एनिमल्स को रहने में दिक्कत हो रही है। अगर यही भगवान उल्टा कर दिए होते कि जो एनिमल है वो हमारा मानव का, ह्यूमन का घर गिरा गिरा कर और वो अपना जंगल बना लेते तो हम लोग को बुरा लगता। सो ऐसे उन्हें भी सिमिलरली उन्हें भी बुरा लगता है। तो सो इस पर उन्होंने सरकार ने मतलब निर्णय लिया कि हम लोग फॉरेस्ट को प्रोटेक्ट करेंगे। और सेकंड आया एजेंडा 21। सो एजेंडा 21 में ये था कि जैसे कि वो लोग डिजीज़ के ऊपर डिजीज़ के ऊपर बात करेंगे और उन्होंने हेल्थ के ऊपर बात करेंगे। सो अभी एजेंडा 21 देखेंगे तो ये दोनों साइन हुआ और declaration of global climatic and biological diversity, यानी उन्होंने डिक्लेयर किया ग्लोबल के लिए, उन्होंने उन्होंने एक डिक्लेरेशन निकाला कि जो क्लाइमेट क्लाइमेट है, क्लाइमेट को प्रोटेक्ट करें और जो बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी का मतलब कि जैसे कि हो गया वो बायोलॉजिकल, बायो मतलब होता है लिविंग थिंग्स, लॉजिकल यानी उन्होंने टेक्निक लगाया कि जो लिविंग थिंग्स हैं उन्हें कैसे प्रोटेक्ट किया जाए। सो इन्होंने एक साइन किया, जो जो साइन इन्होंने किया उससे ये इन दोनों को मिलाकर एक ही निर्णय आया कि ये जो ये सस्टेनेबल Development है, इन दोनों को मिला मिलाकर एक मतलब अच्छे से देखा जाए दोनों को तो एक ही आता है कि जो सस्टेनेबल Development है यही होना चाहिए। यानी कि इससे क्या होगा कि जो सस्टेनेबल Development है अपनी नीड्स को देखते हुए आ, मतलब अपनी नीड्स को पूरा करते हुए आगे फ्यूचर जनरेशन की नीड्स को भी ध्यान में रखा जाए। सो, अब आगे देखते हैं एजेंडा 21। सो एजेंडा 21 में इन्होंने क्या किया था, एजेंडा 21 तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये एजेंडा 21 जो था ये साइन हुआ Rio de Janeiro in Brazil में। ब्राज़ील में ए, सभी हंड्रेड स्टेट के वो गए थे, हंड्रेड स्टेट के गए थे, मतलब हेड गए थे। और रियो डी जेनेरियो यहाँ एजेंडा 21 में ये एजेंडा 21 वहीं पे सेट हुआ। और ये क्यों सेट हुआ, to fulfil the every country, to fulfil the every country यानी सभी देशों की इच्छाओं को पूरी करने के लिए और पूरी करने के लिए। और क्या इनकी डिमांड थी, पहला था हेल्थ था, डिसीज था, इनका ये मतलब मुद्दा क्या था, हेल्थ था, डिजीज था और क्लाइमेटिक चेंज, क्लाइमेटिक चेंज या फिर ये इन्वायरमेंट चेंज, इन्वायरमेंट डैमेज यानी इन्वायरमेंट डैमेज ना हो उसको प्रोटेक्ट किया जाए। सो, ये जो एजेंडा 21 था इसे उन्होंने जो हंड्रेड स्टेट के हेड गए थे उन्होंने ये एजेंडा किसके बेसिस पे किया, यूएनसीईडी के बेसिस पे किया, United Nation Conference of Environment and Development के बेसिस पे उन्होंने एजेंडा 21 को फॉर्म किया। और यहाँ पे nature to be commanded and must be obeyed, यानी ये जो साइंटिस्ट हैं हमारे कि ये सोचते हैं कि ये साइंटिस्ट ही सब कुछ है, तो ये नहीं, ऐसा नहीं है। अगर जब तक आप नेचर को, अगर नेचर को आप कमांड में लेना चाहते हैं, कम यानी नेचर को आप अपने हिसाब से चलाना चाहते हैं, तो आप नेचर को पहले ओबे कीजिए, उसका फॉलो कीजिए, नेचर को फॉलो कीजिए, उसके बाद से नेचर आपके कमांड में आएगा। सो नेक्स्ट है resource planning. So resource planning में क्या है कि रिसोर्स जो हमारा है वो अनलिमिटेड लिमिटेड अनलिमिटेड नहीं है, वो लिमिटेड है, वो कभी भी ख़त्म हो सकता है। सो हमें उसे अच्छे से यूज़ करना चाहिए, उसे वेस्ट नहीं करना चाहिए। सो जो रिसोर्स प्लानिंग है, ये रिसोर्स प्लानिंग क्यों ज़रूरी है, क्यों ज़रूरी है, जैसे कि नागपुर में कोयला है कोयला है तो वहाँ पे मान लीजिए कि हंड्रेड क्विंटल वहाँ पे कोयला है तो गवर्नमेंट उस पर कुछ पॉलिसी बनाएगी, पॉलिसी बना के बनाएगी कि जिस जिस स्टेट में कोयले की ज़रूरत है तो उस स्टेट से जहाँ ज़्यादा है वहाँ से लेकर इक्वली डिवाइड करिए। सपोज़ करिए कि टेन ऐसे स्टेट हैं जहाँ पे कोयले की ज़रूरत है तो वहाँ पे जहाँ ज़्यादा है वहाँ से लेकर सरकार यहाँ पे लाएगी और इन्हें देगी। सो यहाँ पे क्या सस्टेनेबल Development में भी यही होता है कि फ्यूचर नीड्स को देखा जाए तो इसमें देखिए आइडेंटिफिकेशन एंड सर्वे, यानी जो रिसोर्स प्लानिंग है उसमें सरकार क्या करती है कि पहले उसे आइडेंटिफाई करती है और सर्वे करती है कि कौन सी चीज़ कितनी क्वांटिटी और क्वालिटी, कौन सी क्वालिटी है और कितनी क्वांटिटी है, उसे वहाँ पे कितनी है। और नेक्स्ट है इवॉल्व ऑफ स्ट्रक्चर, यानी उसका वो देखती है कि स्ट्रक्चर कि ये कब पा कितना है, उसका स्ट्रक्चर एक बनाती है कि हमें इस साल से इस साल तक, इस साल से इस इस साल तक कितना हमें यूज़ करना है, इसका ये स्ट्रक्चर बनाती है। और नेक्स्ट है नेशनल रिक्वायरमेंट, यानी ये किस जगह पे कितना रिक्वायरमेंट है। जैसे कि अभी एग्जांपल में था कि टेन ऐसे स्टेट हैं जहाँ पे कोयले की ज़्यादा ज़रूरत है, तो सरकार वहाँ पे कोयला प्रोवाइड कराएगी। जहाँ पे नागपुर में ज़्यादा है तो मान लीजिए नागपुर में कोयला बहुत ज़्यादा पाया जाता है और कोयले की ज़रूरत तमिलनाडु में है, तो वो नागपुर से लेकर सरकार कोयला तमिलनाडु भेजेगी कि वहाँ पे उसका यूज़ हो सके। सो, इसका पूरा पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप Telegram चैनल पे जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो नेक्स्ट हम लोग देखेंगे रिसोर्स प्लानिंग इन इंडिया, यानी जो रिसोर्स प्लानिंग इंडिया में क्या होती थी पहले, जो ये फाइव ईयर प्लान आता था, पंचवर्षीय योजना, ये सबसे पहले स्टार्ट हुआ था 1951 से 1956, उसके बाद से 1956 से 1961, उसके बाद से ये स्टार्ट हुआ था 1961 से 1967 तक। 1964 में उस समय 1961 में उस समय जवाहरलाल नेहरू प्रेसिडेंट वो प्राइम मिनिस्टर थे, तो यानी जवाहरलाल नेहरू की डेथ हो गई 1964 में, तो नेक्स्ट प्रधानमंत्री बने लाल बहादुर शास्त्री। और जो लाल बहादुर शास्त्री थी शास्त्री थे उनका 1967 में ताशकंद में उनकी डेथ हो गई। उसके बाद से नेक्स्ट जो प्रधानमंत्री हमारी बनी वो बनी इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी हमारी नेक्स्ट प्रधानमंत्री बनी और इन्होंने तीन सालों के लिए, तीन सालों के लिए इन्होंने एक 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 वर्षीय योजना बनाया बनाया उसके बारे में हम लोग नहीं देखना है। यहाँ पे देखना है कि जो हमारा ये फाइव ईयर प्लान है ये बारह सालों तक चला, बारह सालों तक चला, यानी ये जो बारह सालों तक चला उसके बाद से ये प्लानिंग कमीशन इसे डिसकंटिन्यू यानी इसे हटा दिया गया। उसके बाद से अब हमारा जो प्लान बना दिया जाता है वो किसके द्वारा बनाया जाता है, नीति आयोग के द्वारा। और ये नीति आयोग 2014 में आया था। और ये देखिए पहले तो ये जो हमारा प्लानिंग था ये टू दो हज़ार बारह से शुरू हो गया, अब ये पाँच साल तक जाएगा। और ये जो नीति आयोग था ये 2014 में आ गया, दो साल बाद आ गया। तो उसके बाद से क्या हुआ कि ये जो अब ये जैसे ही ये प्लानिंग ख़त्म हुई 2017 में, सो अब जो प्लानिंग बनता है, अब तो फाइव ईयर प्लानिंग बनता नहीं है, लेकिन अब जो जो भी रिसोर्स प्लानिंग बनता है भारत में तो वो कौन बनाता है, वो नीति आयोग बनाता है। और उस समय जिस समय इंदिरा गांधी रहती थी तो इंदिरा गांधी के इंदिरा गांधी के समय इंदिरा गांधी रिजीम बनाया गया था। और उस रिजीम में क्या था कि जो इन्वायरमेंटल कंसर्न है, यानी जो इंदिरा गांधी में ये बस यही देखा जाता था कि इंदिरा गांधी के कि वो जो इन्वायरमेंटल कंसर्न यानी वो बस केवल इन्वायरमेंट पे फोकस करती थी। उस समय पहले तो ये था नहीं कि कौन रिच, कौन ज़्यादा रिच है कौन पुअर है। उस समय ये था कि सबसे ज़्यादा इन्वायरमेंट पे फोकस उस समय किया जाता था। जिस समय इंदिरा गांधी हमारे यहाँ की प्राइम मिनिस्टर थी तो उस समय इन्वायरमेंट पे ज़्यादा फोकस किया जाता था, तो उस समय इन्वायरमेंट को ज़्यादा डेवलप किया गया। तो अब हम लोग देखेंगे कि जो इंडिया में रिसोर्स है वो स्केटर है, यानी जो रिसोर्स पाया जाता है इंडिया में वो अलग अलग जगह पे पाया जाता है। जैसे कि छत्तीसगढ़ है, झारखंड है, मध्य प्रदेश है, यहाँ पे कोल और मिनरल बहुत ज़्यादा पाया जाता है। और लद्दाख है, लद्दाख में यूरेनियम पाया जाता है, लद्दाख में बहुत ज़्यादा यूरेनियम पाया जाता है। और जबकि लद्दाख आइसोलेटेड है इसलिए वहाँ टेक्नोलॉजिकल लैग, यानी वहाँ पे अभी तक कोई यूरेनियम वहाँ से निकाला नहीं गया है, लेकिन वहाँ पे लद्दाख में यूरेनियम पाया जाता है। और नेक्स्ट है राजस्थान। राजस्थान में आपको पता होगा कि यहाँ पे सोलर एनर्जी और विंड एनर्जी दोनों पाया जाता है। और नेक्स्ट है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में तो बहुत सारा ऐसा मतलब रिसोर्स से पाया जाता है, लेकिन वहाँ पे क्या है, वहाँ पे वाटर की कमी है, लेक ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर, यानी वहाँ पे उतना टेक्नोलॉजी नहीं है कि वहाँ से ऐसे निकाल उस सोर्स को निकाला जा सके। इसलिए अगर मान लीजिए कि छत्तीसगढ़, झारखंड और मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा कोल एंड मिनरल पाया जाता है, तो अब ऐसा नहीं है कि बस यही तीन स्टेट कोल सारा कोल और मिनरल यूज़ करेंगे, और भी स्टेट है इंडिया में वो भी इस यूज़ करेंगे। इसलिए जो रिसोर्स है ये स्केटर है।
और यहाँ जो रिसोर्स है छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश, ये लाइक दैट यहाँ पे कोल है तो कोल को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। और भी जितने स्टेट हैं हमारे जहाँ पे उसकी नीड होगी वहाँ पे सभी जगह इसको मतलब इक्वली डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा, बांटा जाएगा। सो नेक्स्ट है कंजर्वेशन ऑफ रिसोर्स, यानी रिसोर्स को कैसे कंजर्व करेंगे। सो फर्स्ट है रेशनल यूज, यानी जो रिसोर्स है हमारा उसको बहुत ही अच्छे से यूज़ करें, स, मतलब जुडिशियस जुडिशियस यानी नई तरीके से यूज़ करें। यानी ये नहीं कि जैसे कि कोविड में हुआ था कि जब मैगी के, मान लीजिए मैगी के पैकेट की ज़रूरत है दो पैकेट, तो एक बोरा भर के ला दिए कि पता नहीं भाई कल मिले कि ना मिले, ऐसा नहीं। जो जो है उसको रेशनल यूज यानी उसे अच्छे से यूज़ करना है, जितनी ज़रूरत है उतनी ही यूज़ करना है। नेक्स्ट है ओवर यूटिलाइजेशन, यानी ओवर यूटिलाइजेशन मतलब ये नहीं कि मतलब दाल मिल गई, अच्छी दाल मिल गई तो उसे जितना मन किया उतना नाक तक भर लिए, उसके बाद से अगले दिन बीमार पड़ गया, हॉस्पिटल में चले गए, तो लेनी की देनी हो जाएगी। सो ओवर यूटिलाइजेशन नहीं करना, अति नहीं करना है। नेक्स्ट है सोर सो रिसोर्स प्लानिंग, यानी कोई भी जैसे कि हम लोग को अगर जिसको सैलरी मिलती है वो अगर उसको मान लीजिए जब उसको सैलरी मिलेगी तो वो एस्टीमेट बनाएगा कि इस महीने में हमें इस, इतना पढ़ाई में, इतना इतना बुक में, इतना कॉपी में, ये सब कहाँ कहाँ खर्चा करना है, तो वो होता है रिसोर्स प्लानिंग। और नेक्स्ट है सस्टेनेबल Development, यानी सस्टेनेबल Development में क्या होता है कि वो यानी अपनी नीड्स को तो पूरा करें, लेकिन जो फ्यूचर की नीड्स है उसे ध्यान में रखते हुए पूरा करें कि उन्हें भी इस चीज़ का लाभ मिल सके। ऐसा ना हो कि जितना है सब हम ही ले लें और आगे वाली जनरेशन को कुछ मिले ही नहीं। तो अब हम लोग देखेंगे लैंड यूटिलाइजेशन, यानी लैंड को यूटिलाइज कैसे किया जाता है। सो यहाँ पे दिया है land resource are used for the following purpose, यानी कुछ पर्पज है उसके लिए लैंड यूज होता है। जैसे कि फर्स्ट है फॉरेस्ट है, और फॉरेस्ट के लिए लैंड यूज होता है। ऐसा नहीं कि फॉरेस्ट के लिए गुल्ली डंडा खेलने के लिए नहीं, वो खेलने के लिए नहीं, फॉरेस्ट के लिए, फॉरेस्ट के पर्पज से वहाँ पे बस बहुत ज़्यादा पेड़ लगाया जाता है। सेकंड है land, land not for cultivate, sorry second, हाँ सो यहाँ पे सेकंड है लैंड नॉट फॉर कल्टीवेशन, यानी लैंड है वो कल्टीवेशन के लिए नहीं है। सो ए, ए में दिया है barren and wasteland. So barren और वेस्टलैंड क्या होता है कि बैरन यानी बंजर ज़मीन, बंजर और वेस्टलैंड, बंजर ज़मीन है उस, उस पर खेती नहीं होती है। और जो वेस्टलैंड है यानी कि वो आ, मतलब वो ज़मीन तो उपज है लेकिन उसको खेती के पर्पज़ से यूज़ नहीं कर रहे हैं, किसी और पर्पज़ से यूज़ कर रहे हैं। सो आ जाएगा वो हमारा आ जाएगा वेस्टलैंड में। और बी में दिया है land put to Land put to non agriculture use है, यानी जो लैंड है उसे नॉन एग्रीकल्चर यूज़ के लिए रखा गया है, जैसे कि वहाँ पे बिल्डिंग बना दिया गया, रोड बना दिया गया, फैक्ट्रीज बना दी गई, तो इसके लिए यूज़ किया जाता है, उसके लिए यूज़ किया जाता है। थर्ड है अदर अनकल्टिवेट अनकल्टिवेटेड लैंड, यानी जो और अनकल्टिवेटेड लैंड है, एक्सक्लूडिव, यहाँ पे दिया एक्सक्लूडिंग फैलो लैंड, यानी फैलो लैंड को छोड़कर जो अदर अनकल्टिवेटेड लैंड है उसमें पहला है permanent pasture and grazing land, यानी जो परमानेंट जहाँ पे पशुओं को हमेशा चराया जाता है, चराया जाता है वो अनकल्टिवेटेड लैंड में आ जाएगा। और नेक्स्ट बी में है land under miscellaneous tree crop groups not including net sown area, यानी जो यहाँ पे मिसिलियस ट्री क्रॉप है जैसे कि ग्रोव्स है, उसे उसे लेकर और उसे जैसे कि इसमें वो जितने में मिसिलियस ट्री मतलब है उसे उगे हैं उसको छोड़कर, उस लैंड को छोड़कर और जो लैंड है यानी जो नेट सोन एरिया उसको इंक्लूड नहीं करना है, उसको छोड़ देना है। जो केवल मिसिलियस ट्री क्रॉप है जैसे कि ग्रोव्स के हैं तो उसको बस लेना है, तो उसको छोड़ दे, उसी को लेना है, वो उसमें अनकल्टिवेटेड है। और सी में दिया है culturable waste land. Culturable waste land यानी वो land left for more than five year five year agriculture year, यानी वो लैंड जो पाँच सालों के लिए छोड़ दिया गया है, यानी उस पर खेती बाड़ी नहीं हो रही है, उसे पाँच सालों तक के लिए छोड़ दिया गया दिया गया है। और फोर्थ है फैलो लैंड। फैलो लैंड में क्या है कि फैलो लैंड, पहले तो फैलो लैंड समझते हैं। फैलो लैंड होता है लेफ्ट अनकल्टिवेटेड, यानी वह लैंड जिसे हाँ अनकल्टिवेटेड यानी उसे मतलब बोया नहीं गया है, उसे छोड़ दिया गया है, उसे छोड़ दिया गया है, उस पर कोई खेती बाड़ी का होती ही नहीं है। और नेक्स्ट है करंट फैलो। करंट फैलो में क्या है कि left uncultivated for one or less than one agriculture year, यानी उस लैंड को एक साल के लिए छोड़ा गया है या एक साल से के अंदर ही उसे छोड़ दिया गया है, उस पर कोई खेती बाड़ी नहीं हो रही है, कोई फसल नहीं उगाई जा रही है, तो वो करंट फैलो में आएगा। So current fallow current fallow left without cultivation for more or one or less than one agriculture, यानी एक साल या एक साल से कम में उसे छोड़ दिया गया, उस पर कोई खेती नहीं हो रही है, तो वो करंट फैलो में आ जाएगा। नेक्स्ट है अदर देन करंट फैलो, यानी करंट फैलो के करंट फैलो के अलावा और कौन सी लैंड है, जैसे कि इसमें आ जाएगा अदर देन करंट फैलो लैंड आ जाएगा। Left uncultivated for one और फाइव, वन और one to five agriculture year, यानी एक साल से पाँच साल के अंदर, एक साल से पाँच पाँच साल के तक उसे छोड़ दिया गया है, उस पर कोई कल्टीवेशन नहीं हो रहा है, तो वो वो इसमें आ जाएगा, अदर फैलो लैंड में आ जाएगा। सो नेक्स्ट है नेक्स्ट है यहाँ पे नेट सोन एरिया, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नेट सोन एरिया पूछता है एग्जाम में, एग्जाम में नेक्स्ट नेट सोन एरिया पूछता है, ये इंपॉर्टेंट है, इसे नोट कर लीजिएगा। सो नेट सोन एरिया में क्या है, net sown area are the physical extent of land on which crop are sown harvested is known as net sown area. जैसे कि नेट सोन एरिया समझते हैं, जैसे कि ये कोई एक लैंड है, उसमें ये दस दस फीट इधर है और आठ फीट आठ फीट इधर है, इसमें पूरा में क्रॉप ऐसे क्रॉप उगाया गया और जो इसका स्क्वायर फीट आया तो ये 80 स्क्वायर फीट आया, इसका टोटल आया 80 स्क्वायर फीट। सो इसका नेट सोन एरिया हो जाएगा 80 स्क्वायर फीट, इसका नेट सोन एरिया हो जाएगा। एंड यहाँ पे दिया है ये इसका नेट सोन एरिया हो गया, area area sown more than once in an year agriculture year plus net sown area is known as gross cropped area. यानी ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया क्या होता है कि जैसे कि ये कोई लैंड है, इसी को सेम लेते हैं, ये लैंड है टेन टेन बाई एट की है, ये लैंड है, इसमें मान लीजिए कोई फसल उगाई गई और इतने में फसल, इतने में ये फसल कोई ख़राब हो गई तो इतने में फिर से ये फसल उगाई गई, फिर दोबारा इस पे खर्चा किया जाए तो इधर मान लीजिए इधर आ गया पाँच, इधर इधर है, इधर फाइव है, इधर फोर है, तो फाइव फोर जा, सॉरी फाइव फोर जा ट्वेंटी हो गया, तो ट्वेंटी स्क्वायर फीट यानी ट्वेंटी स्क्वायर फीट इसे और इसमें ऐड किया जाएगा। ये तो ये नेट सोन एरिया इसका हो गया एटी स्क्वायर फीट, और जो जब ग्रॉस क्रॉप्ड एरिया जोड़ेंगे तो ये एट्टी स्क्वायर फीट यानी नेट सोन एरिया प्लस ये ट्वेंटी स्क्वायर फीट, ये दोनों मिलाकर ये हंड्रेड स्क्वायर फीट हो जाएगा, इसका नेट सोन एरिया आ जाएगा। सो नेक्स्ट कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। एक आंसर, एक क्वेश्चन है आपके लिए, कमेंट में आंसर बताइएगा। So land land left uncultivated for more than, sorry more than होगा यहाँ पे, more than five agriculture year is called, यानी पाँच, पाँच सालों के लिए अगर कोई लैंड को छोड़ दिया जाता है तो वो क्या होता है। फर्स्ट है current fallow land. Current fallow land क्या होता है? करंट फैलो लैंड होता है कि जो उसे अनकल्टिवेटेड छोड़ दिया जाता है एक या एक साल से कम के लिए, या कम के लिए छोड़ दिया जाता है, उस पर कोई खेती बाड़ी नहीं होती है। नेक्स्ट है बैरन लैंड। बैरन लैंड यानी जो बंजर ज़मीनें हैं उसको बैरन लैंड बोलते हैं। कल्चरेबल वेस्ट लैंड है कि प्ले ग्राउंड, इनमें से कौन सा है? सो, आप कमेंट में इसका आंसर बताइए, आंसर बहुत आसान है। हम्म।
या सो आंसर हो जाएगा इसका option number C, culturable wasteland.
सो हम लोग नेक्स्ट देखते हैं लैंड यूज पैटर्न, यानी हमारे यहाँ का जो लैंड यूज पैटर्न है इंडिया का वो कैसे है। सो देखो लैंड यूज लैंड यूज पैटर्न है यानी लैंड को कैसे यूज करना है, ये तीन तीन तरह से ये डिपेंड करता है। पहला तो क्लाइमेटिक फैक्टर, यानी वहाँ का क्लाइमेट कैसा है, जैसे कि हॉट है, कोल्ड है, क्लाइमेट कैसा है। सेकेंड है टोपोग्राफी, यानी वहाँ की ज़मीन कैसी है, प्लेन्स है, प्लेट्यू है, वैली है, हिल है, माउंटेन है। मान लो अगर प्ले प्लेन है प्लेन है तो वहाँ पे अच्छे से फसल उगा सकते हो। अब वैली है या फिर हिल है, वहाँ पे अच्छे से फसल नहीं उग सकती है। और नेक्स्ट है वेजिटेशन। वेजिटेशन है, वेजिटेशन में क्या है, जैसे कि क्लाइमेटिक फैक्टर राजस्थान राजस्थान का हम लोग देख सकते हैं। तो राजस्थान में क्या है कि राजस्थान में बहुत ज़्यादा हॉट है। अब यहाँ पे जब राजस्थान में बहुत ज़्यादा हॉट है तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे कैक्टस हो सकता है, यहाँ पे इसका वेजिटेशन क्या होगा, कैक्टस हो जाएगा। तो इसलिए यहाँ पे कैक्टस होगा। तो ये जो सभी है क्लाइमेटिक फैक्टर, टोपोग्राफी, वेजिटेशन, ये सभी एक दूसरे से कनेक्टेड है।
सो नेक्स्ट हम लोग देखेंगे land degradation and conservation of measures, यानी लैंड कैसे डिग्रेडे डिग्रेड होता है और उसे हम लोग कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो पहला ओवर माइनिंग। ओवर माइनिंग के द्वारा ज़्यादा होता है। तो जैसे कि मान लीजिए कहीं पे कोई, मान लीजिए कोयला नाग छोटा नागपुर में कोयला ज़्यादा पाया जाता है, तो वहाँ पे अगर हम लोग ज़्यादा माइनिंग करेंगे तो वहाँ से कोयला ज़्यादा एक्सट्रैक्ट करेंगे तो वो लैंड मतलब डिग्रेड हो जाएगी। और उसके बाद से ओवर ग्रेजिंग, यानी मान लीजिए ये कोई फील्ड है, इस फील्ड में ज़्यादा पशुओं को चराया गया, दस पशु आए इसमें चरे दस एनिमल, उसके बाद अगले दिन फिर आए फिर चरे, उसके अगले दिन फिर आए फिर चरे, तो बार बार आने से ये लैंड को डिग्रेड डिग्रेड हो जाएगा। सो ये भी है लैंड डिग्रेडेशन का कारण। उसके बाद से नेक्स्ट है ओवर एक्सप्लॉयटेशन, यानी कोई मतलब कोई लैंड है उसमें ज़्यादा ये उसमें यूरिया डाला जाए, उसमें फर्टिलाइज़र ज़्यादा डाल दिया जाए तो वो उससे भी एक्सप्लॉइट हो सकता है, हो सकता है उससे भी। सो यहाँ पे पहले पंजाब और उत्तर प्रदेश, तो पंजाब और यूपी में क्या होता है कि एग्रीकल्चर ज़्यादा है, एग्रीकल्चर ज़्यादा है तो यहाँ पे इरिगेशन ज़्यादा है, इरिगेशन ज़्यादा है तो यहाँ पे वाटर लैगिंग हो, हो जाता है, वाटर की कमी हो जाती है। और नेक्स्ट है गुजरात, राजस्थान और मध्य प्रदेश में क्या है कि यहाँ पे ओवर ग्रेजिंग ज़्यादा होता है, यहाँ पे एनिमल ज़्यादा है तो यहाँ पे फॉरेस्टेशन हो जाता है। और झारखंड में क्या है कि झारखंड में ओवर माइनिंग ज़्यादा हो जाता है, यहाँ पे मिनरल्स ज़्यादा पाए जाते हैं, कोल पाया जाता है, ज़्यादा मिनरल्स पाए जाते हैं, तो यहाँ पे ओवर माइनिंग होता है। सो नेक्स्ट देखते हैं। So thank you for this session. इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram link है, Telegram link पे जाके आप इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि आपको रीड करने में यानी नोट कर नोट्स बुक बनाने में आपको हेल्पफुल होगा। Thank you.